Welcome to shorthand vidyalaya. दोस्तों, ये डिक्टेशन 140 शब्द प्रति मिनट की रहेगी। ठीक है, आप लोग कमेंट कर रहे हो कि आपको दो तीन डिक्टेशन चाहिए, तो अभी नहीं हो पा रहा। अगर हो रहा है तो हम ज़रूर आपको दो तीन का जितने आप बोलोगे उतना डिक्टेशन आपको प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, तो आप कोशिश कीजिए कि जो भी आपको डिक्टेशन दी जा रही हैं तो उन डिक्टेशनों की आप बढ़िया सा बहुत अच्छी तरह आप प्रैक्टिस कर लो। ठीक है, अगर डिक्टेशन में जो वर्ड आए हैं आपको बाहर कहीं भी अगर वो वर्ड मिल जाते हैं तो आप अगर प्रैक्टिस करे रहेंगे तो फिर आप लिख लोगे, पढ़ लोगे, ठीक है, टाइप कर लोगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिक्टेशन। रेडी स्टार्ट। महोदय, अपने देश में महिलाओं को पुरुषों के समान ही अधिकार देने की बात विगत कुछ वर्षों से जोर शोर से की जा रही है। यही नहीं, हमारे संविधान में भी महिलाओं को पुरुषों के समान ही अधिकार देने की बात स्वीकार की गई है। किंतु क्या यह सच है? यद्यपि आजकल सार्वजनिक उपक्रमों, संगठित संस्थानों, यहाँ तक कि राजनीति में भी महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ा है और उनके प्रति भेदभाव में कमी आई है, फिर भी जहाँ तक असंगठित एवं निजी क्षेत्र के प्रतिष्ठानों की बात है तो वहाँ अभी महिलाओं के श्रम का शोषण किया जाता है। एक तरफ जहाँ ऐसे संस्थानों, प्रतिष्ठानों में महिलाओं को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिल रहा, वहीं दूसरी तरफ कामकाजी महिलाओं का ऐसी जगहों पर शोषण भी किया जाता है। यही नहीं बल्कि उनको काम की तुलना में पारिश्रमिक भी नहीं दिया जाता है। महिला श्रमिक का अधिकांश हिस्सा असंगठित क्षेत्रों, बागवानी एवं कृषि में कार्य करता है, जहां उन्हें पुरुषों की तुलना में बहुत कम वेतन भत्ता दिया जाता है। अधिकतर उन्हें दैनिक वेतन भोगी के रूप में ही रखा जाता है और आवश्यकता या इच्छा न होने पर हटा दिया जाता है। यद्यप अब प्रत्येक जगह न्यूनतम मजदूरी कानून लागू हो चुका है, इसके बावजूद इस कानून की अनदेखी कर महिलाओं को कम मजदूरी दी जाती है। महिलाएं बेरोजगारी एवं लाचारी के चलते उस न्यूनतम मजदूरी पर भी जीतोड़ काम करती हैं, जबकि हमारे संविधान में श्रमिकों के संबंध में प्रावधान किए गए हैं। जीवन निर्वाह के पर्याप्त साधनों का प्रत्येक मानव को अधिकार है। अपनी आर्थिक सामर्थ्य एवं विकासीय परिसीमाओं के अधीन राज्य इस प्रकार के प्रभावपूर्ण प्रावधान बनाएगा कि बेकारी, वृद्धावस्था, बीमारी, अयोग्यता एवं अप्रत्याशित अभावों के प्रति जनता को सहायता सुविधा सुनिश्चित की जा सके। राज्य इस प्रकार प्रयासरत रहेगा कि देश में सभी प्रकार के श्रमिकों को एक जीवन निर्वाह मजदूरी सुनिश्चित की जा सके एवं श्रमिकों के लिए एक उन्नत मानव जीवन तथा कार्य की श्रेष्ठ दशाएं सुनिश्चित की जा सकें।
आश्चर्य का विषय यह है कि भारत में महिला श्रम की स्थिति बड़ी विचित्र है। एक तरफ जहां देश के कुल कामगारों में 28 प्रतिशत हिस्सा महिला कामगारों का है, वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में इनका हिस्सा 32 प्रतिशत एवं शहरी क्षेत्रों में मात्र 14 प्रतिशत ही है। यदि मुख्य कामगारों, सीमांत कामगारों एवं गैर कामगारों की दृष्टि से देखें तो पाएंगे कि मुख्य कामगारों में 22 प्रतिशत हिस्सा महिला श्रमिकों का है, जबकि सीमांत कामगारों में 90 प्रतिशत हिस्सा महिला श्रमिकों का है एवं उनसठ प्रतिशत महिलाएं गैर कामगारों का है। इस तरह स्पष्ट है कि कुल कामगारों एवं मुख्य कामगारों की संख्या ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक है, शहरी क्षेत्रों में कम। यही नहीं, शहरी क्षेत्रों में गैर कामगार महिलाओं की संख्या भी अधिक है। अपने देश में महिला कामगारों की संख्या कुल जनसंख्या का 22 प्रतिशत है। यह प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में 26 प्रतिशत एवं शहरी क्षेत्रों में 9 प्रतिशत है। महोदय, महिला श्रमिकों में मुख्य कामगार पंद्रह प्रतिशत है, जबकि सीमांत कामगार छः प्रतिशत हैं। महिला कामगारों में सर्वाधिक प्रतिशत महिला कृषि श्रमिकों का है, जबकि सीमांत के बाद दूसरा स्थान महिला काश्तकारों का एवं महिला श्रमिकों का पंद्रह प्रतिशत भाग अन्य विविध कार्यों में लगा हुआ है। गृह निर्माण कार्य में कुल महिला कामगारों की पाँच प्रतिशत महिलाएं कार्यरत हैं। इससे स्पष्ट है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में महिला श्रमिकों की सहभागिता अत्यंत महत्वपूर्ण है। खास तौर से कृषि कार्यों में संलग्न श्रमिकों में तो महिलाएं ही आधार है, फिर भी इनका शोषण जारी है। यदि रोजगारवार देश में कार्यशील जनसंख्या एवं महिला कामगार जनसंख्या का अवलोकन करें तो यह पता चलता है स्वरोजगार में सबसे अधिक महिलाएं लगी हुई हैं, जबकि नियमित वेतन पर रोजगार पाने वाली महिलाओं की संख्या मात्र आठ प्रतिशत है एवं आकस्मिक मजदूरी पर रोजगार करने वाली महिलाओं का प्रतिशत अड़तीस है। यदि ग्रामीण एवं शहरी स्तर पर देखें तो यह प्रतिशत क्रमशः इक्यावन प्रतिशत प्राप्त होता है। इससे देश में रोजगारवार कार्यशील जनसंख्या एवं कार्यरत महिला जनसंख्या का विवरण स्पष्ट है। इससे यह भी स्पष्ट है कि स्वरोजगार के अंतर्गत ग्रामीण महिला कामगारों की संख्या में कुछ कमी आई है, जबकि नियमित वेतन पर आधारित रोजगार में वृद्धि हुई है। आकस्मिक वेतन पर आधारित रोजगार की स्थिति उसी तरह बनी हुई है जैसे कि पहले थी। इसी तरह शहरी महिला कामगारों की संख्या स्वरोजगार के अंतर्गत पहले से कम होकर पुनः कुछ बढ़ी है, जबकि नियमित वेतन पर आधारित रोजगार में महिला श्रमिकों की संख्या बढ़ी है। आकस्मिक मजदूरी पर आधारित महिला श्रमिकों की संख्या पहले से कम हुई है। ठीक यही स्थिति कार्य के अन्य क्षेत्रों में व्याप्त है।
अगर देश में बेरोजगारी की स्थिति को देखा जाए तो महिलाएं पुरुषों की अपेक्षा अधिक बेरोजगार हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी क्षेत्रों में मिला हुआ है, उनमें उनका शोषण किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में चूँकि शहरी क्षेत्रों की अपेक्षा बेरोजगारी की दर अधिक है, इसलिए ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के लिए अधिक रोजगार के अवसर जुटाने की आवश्यकता है। अपने देश में शिक्षित वर्ग में पुरुष एवं महिला रोजगार में अंतर देखने को मिलता है। रोजगार वृद्धि की दर ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी क्षेत्रों से अधिक रही है। शिक्षित वर्ग में स्त्रियों की रोजगार वृद्धि की दर पुरुषों की अपेक्षा अधिक रही है। तथ्य इस बात की पुष्टि करते हैं कि शिक्षित पुरुष वर्ग में लगातार वृद्धि बेकारी का एक महत्वपूर्ण कारण महिलाओं का अधिक मात्रा में रोजगार ढूंढना एवं रोजगार प्राप्त करना है। शिक्षित वर्ग में महिलाओं में रोजगार वृद्धि की दर राष्ट्रीय स्तर से सदैव अधिक रही है। इसका मुख्य कारण पुरुषों में शिक्षित व्यक्तियों की रोजगार वृद्धि की दर में कमी रहना है। जहाँ तक स्त्री पुरुषों की कार्य सहभागिता का प्रश्न है तो उन्नीस सौ इक्यानवे में यह क्रमशः इक्कीस एवं इक्यावन रही है। स्टॉप।